उधर झांसी के तहसील गरौठा में एक बार फिर एनजीटी के नियमों की धज्जियाँ उड़ाती तस्वीरें सामने आई है। यहाँ ग्राम खमा में पट्टा धारक जमीन पर निर्धारित भूमि के अतिरिक्त खनन किया जा रहा है। कुल मिलाकर एनजीटी के नियमों के विपरीत बगैर कांटा, बगैर स्कैनर, बगैर फर्म के बोर्ड के खनन किया जा रहा है। स्थिति यह है कि प्राकृतिक रूप से बहने वाले नालों में मिट्टी मोरम भरकर बहने वाले पानी को भी जगह जगह रोक दिया गया है। कुल मिलाकर कहानी यही नहीं खत्म होती, जंगलों से हरे भरे पेड़ों को काटकर रास्ता बनाने में उपयोग किया जा रहा है। पूरे मामले में उप जिलाधिकारी भी कुछ बोलने से इनकार कर रहे हैं। तो झांसी से यह बड़ी खबर सामने आ रही, जहाँ खरौठा में, गरौठा में एनजीटी के नियमों को दरकिनार करके पेड़ पौधे जो है उजाड़े जा रहे हैं और जो तय क्षेत्र है उससे आगे बढ़कर खनन पूरे जोर पर है। लगातार सरकार के राजस्व को भी क्षति पहुंचाई जा रही है। अवैध तरीके से खनन जो है बदस्तूर जारी है और कुल मिलाकर अधिकारी जो है कहते हैं कि हमारे पास जानकारी नहीं है, हम पहले जानकारी टटोलेंगे उसके बाद इस पर कोई एक्शन लेंगे। तो इस वक्त ये बड़ी खबर गरौठा झांसी से सामने आ रही है। निजी भूमि पट्टा धारक जो हैं अपनी मनमर्जी से खनन कर रहे हैं और उन्हें रोकने वाला कोई नहीं है। जिम्मेदार जो है शायद आंख मूंद करके बैठे हुए, क्योंकि झांसी से यह पहली बार नहीं है कि इस तरीके की तस्वीरें सामने आ रही हैं। लगातार इस तरह की तस्वीरें सामने आती रही हैं और अधिकारी जो हैं हाथ पर हाथ धरे बैठे रह जाते हैं। सवाल अधिकारियों से जब पूछा जाता है तो वो कहते हैं कि हमारे पास कोई जानकारी नहीं है, हम जांच करेंगे उसके बाद ही इस पूरे मामले पर किसी तरह की कोई बयान देंगे। हमारे साथ सहयोगी राम नरेश फोन लाइन पर जुड़े हुए। राम नरेश, ऐसा पहली बार नहीं कि इस तरह की तस्वीरें सामने आ रही है, लगातार आप इस तरह की रिपोर्ट्स हमारे पास भेजते रहे जिसमें देखा जाता है कि किस तरीके से अवैध खनन चल रहा है। पहले भी आपने इस तरह की तस्वीरें भेजी हैं, लेकिन ऐसा क्या हुआ कि उप जिलाधिकारी के पास जब आप पहुंचे बाइट लेने के लिए, रिएक्शन लेने के लिए, तो ये साहब कहते हैं हमारे पास जानकारी नहीं है। तो फिर क्या काम कर रहे हो उप जिलाधिकारी जिले में?
ये जो वीडियो है, फोटो हमने भेजे, अवैध खनन रुकने का नाम ही नहीं ले रहा है झांसी।
जी।
और झांसी के अंदर यहाँ का जो प्रशासन है या शासन की हम बात करें तो यहाँ सत्ताधारी लोगों का इतना हौसला बुलंद है कि सारा खनन बंद होने के बाद भी धड़ल्ले से खनन किया जा रहा है, जैसा कि हमने आपको वीडियो फुटेज में आपको देखने को मिल भी रहा होगा। और इसके जो हरी हरी जो घास, हरे जो पेड़ होते हैं, खनन माफिया इनको भी काटने में बिल्कुल नहीं चूक रहे हैं अगर ये रास्ते में आ रहे हैं तो।
तो राम नरेश, सवाल वही घूम फिर कर पहुंच जा रहा है कि अधिकारी क्यों नहीं कार्रवाई कर रहे? उप जिलाधिकारी बार बार ये क्यों कह रहे हैं कि पहले मैं देखूंगा उसके बाद इस पर कोई प्रतिक्रिया दूंगा? क्या उप जिलाधिकारी जो है क्षेत्र में घूमते नहीं, उन्हें पता नहीं है कि किस इलाके में क्या स्थिति चल रही है? यहां पर तो खुलेआम इस तरह की तस्वीरें लगातार सामने आती रही हैं। यहां पर भी देखने को मिल रहा है कि मतलब एक जो तय मानक वाला एरिया है उसके अलावा चारों तरफ ये खनन पूरे जोर पर है, बड़ी बड़ी गाड़ियां लगा दी गई हैं। क्या ये उप जिलाधिकारी को ये चीजें नजर नहीं आती? प्रशासन को ये चीजें नजर नहीं आती?
जी।
दिए थे कि अगर इस तरीके का कोई खनन पाया जाएगा उसके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी, मगर उप जिलाधिकारी की बात को जितने भी खनन माफिया सारी बात को जो है ठेंगे पे रख, रख रहे हैं। और जिलाधिकारी ने <laughs> लोकल प्रशासन यानी लोकल थाने लेवल से भी जिलाधिकारी एसएसपी द्वारा जो है कहा गया किसी भी प्रकार का थाने क्षेत्र में खनन ना हो, उसके बाद भी खनन माफिया बिल्कुल धड़ल्ले से खनन कर रहे हैं इस समय।
शुक्रिया रामनरेश तमाम जानकारी के लिए।